Assalamualaikum dear friends, welcome to our YouTube channel Math with Hassan Ali. Today we discuss mathematics of class 6, chapter number 7, exercise 7.1 for PST and JEST preparation. Okay, आज का हमारा टॉपिक है फाइनेंशियल अर्थमेटिक। फाइनेंशियल अर्थमेटिक का जो सब टॉपिक है वो है परसेंटेज। हम आज परसेंटेज डिस्कस करेंगे। You have often heard the sentence like that, sale sale या डिस्काउंट अप टू 50% या डिस्काउंट 10 टू 60% एंड रिडक्शन 10%। इस तरह के सेंटेंस आप मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट पर सुनते हो। यहाँ पर ये भी लिखा होता है buy one and get one free या sale 50% discount. In our daily life we apply percentage on many things like discount and during shopping etc. To calculate the percentage is an important skill during the shopping. तो शॉपिंग के दौरान हमें परसेंटेज कैलकुलेट करना भी आता हो, ऐसे नहीं 50% डिस्काउंट या 40% या 30% लिखा हो, पर हम कैलकुलेट नहीं कर सकते कि यहाँ पर वैल्यू कितनी कम हो रही है। सो, उसकी नो how के लिए हम यहाँ पर वही डिस्कस करेंगे आज के हमें डेली लाइफ में परसेंटेज कैसे हम हमारे लिए हेल्पफुल हो सकता है। The word percent is a short form of the Latin word per centum. The its meaning is out of 100. Means total value हमारी 100 होती है, उसमें से जो भी हम वैल्यू निकालते हैं, जैसे recognise the percentage as a percent fraction with denominator of 100। Out of 100 means denominator 100 होगा। आपको जो साइड में बॉक्सेस बने हुए छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं, ये टोटल 100 हैं, ठीक है। इस फिगर में इसमें 3 जो बॉक्सेस हैं वो थोड़े कलर्ड हैं, शेडेड हैं। टोटल 100 हैं, hundred three out of 100 parts are coloured, so 3 upon 100 of the figure is coloured. तो हम लिखेंगे 3 अपॉन 100। और अगर हम कहें कि इसके परसेंटेज कितना हुआ तो हम कहेंगे 3%। We say that 3% of the figure is coloured. Percentage denoted by the symbol percent, so we can say that 3% of the figure is coloured. Percent हम लिखते नहीं, हम सिंबल ये यूज़ करते हैं परसेंटेज की। Any fraction with 100 as a denominator it can express in percentage. अगर किसी भी फिगर में 100 डिनोमिनेटर में है तो हम इसको इजीली परसेंटेज में एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर convert the percentage into fraction by expressing it as a fraction with denominator 100 और then simplify. We can convert a percentage to a fraction by expressing it as a fraction with denominator 100 and then simplify. अगर हमारे पास परसेंटेज की मतलब वैल्यू हमें परसेंटेज में गिवन है, उसको पहले हम परसेंट ख़त्म करेंगे तो अपन में आ जाए 100। जैसे एग्जांपल नंबर 1 में है 5% इंटू फ्रैक्शन, Five percent means five upon hundred. Percentage की साइन जैसे ही ख़त्म होगी, जब भी ख़त्म होगी अपॉन में हंड्रेड आएगा। फिर हम क्या करेंगे, फाइव अपॉन हंड्रेड, फाइव का टेबल वन टाइम, हंड्रेड पे फाइव का टेबल ट्वेंटी टाइम, तो आंसर आ जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी। ये फाइव और टेबल हमने लगाया, मतलब जो दूसरा पार्ट लेकर हैं, देन सिंप्लीफाई, मैं सिंप्लीफाई भी करना है तो हमने टेबल लगा के सिंप्लीफाई कर दिया, यही हमारा आंसर है, फ्रैक्शन में आ गया। Convert seventy two percent in fraction. Seventy two percent को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले परसेंटेज की साइन हटाएंगे तो अपॉन में हंड्रेड आ जाएगा। अब सेवेंटी टू हंड्रेड पे हमारे पास टेबल जो है वो <clears throat> यहाँ पर हम लगा रहे हैं फोर का, क्योंकि टू का टेबल तो लगेगा फिफ्टी टाइम। अब ये भी ऐसे भी लगा सकते हो, पहले सेवेंटी टू पे टू का टेबल लगाओ थर्टी सिक्स टाइम और फिफ्टी हंड्रेड पे फिफ्टी टाइम, फिर थर्टी सिक्स पे टू का टेबल एटीन टाइम और फिफ्टी पे ट्वेंटी फाइव टाइम, तो eighteen upon twenty five answer आ जाएगा। यहाँ पे डायरेक्ट क्या हुआ है, बात एक ही है। Convert seven whole one upon two percent into fraction. जब होल आ जाए तो हमारे लिए पहले स्टेप ये है कि होल को ख़त्म करें, जैसे seven to the fourteen plus one fifteen upon two, फिर हम परसेंटेज ख़त्म करेंगे तो अब यहाँ पर हंड्रेड ऑलरेडी है तो हम उसको वन अपॉन सॉरी अब डिनोमिनेटर ऑलरेडी टू है, फिर हम उसको हंड्रेड उसके डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसलिए हमने वन अपॉन हंड्रेड लिखा है, multiply by one upon hundred. यहाँ हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं two multiply hundred fifteen upon two hundred. फिर हम टेबल लगाएं, यहाँ पर डायरेक्ट टेबल लगा गया, इन्होंने आंसर लिखा है फाइव का, फिफ्टीन पे थ्री टाइम और टू हंड्रेड पे forty time. Convert a fraction into percentage by multiplying it with hundred percent. अगर एक फ्रैक्शन है जिसको हम डायरेक्ट परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ठीक है, और उसको हम जो है वो पहली बात तो है कि हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करें, तो ये बहुत इजी है। डिनोमिनेटर में हमारे पास हंड्रेड होना चाहिए तो उसको हम फ्रैक्शन में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर है five upon hundred, hundred remove हो जाएगा, परसेंटेज की साइन आ जाएगी five percent, ninety seven upon hundred, ninety seven percent. इस तरह हम डायरेक्ट हंड्रेड रिमूव करके परसेंटेज की साइन लगाएंगे। Function having denominator more than hundred are converted into percentage by two ways. ये तो पहले हमने हंड्रेड वाला डिस्कस किया, ठीक है, बहुत ईजी है। पर अगर ऐसी कोई वैल्यू फ्रैक्शन है जो उसका डिनोमिनेटर हंड्रेड से ज़्यादा है तो उसके दो तरीके हैं। फर्स्ट स्टेप क्या है, convert the fraction into equivalent fraction having denominator as hundred and then express percentage. पहले हम कोशिश करेंगे कि उसको सिंप्लीफाई कर दें ताकि उसका डिनोमिनेटर जो है हंड्रेड हो जाए, फिर हम उसको परसेंटेज में लिखें। दूसरा मेथड क्या है, convert any fraction into percentage by multiplying and dividing with hundred और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड परसेंट।
दूसरा ये मेथड है कि उसको हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं या डिवाइड कर देते हैं। जैसे यहाँ पर है convert one point two into percentage. अब by converting it to equivalent fraction with hundred denominator, तो वन अपॉइंट टू को पहले हम स्टेप में क्या करेंगे, हंड्रेड डिनोमिनेटर को हंड्रेड में कन्वर्ट करेंगे ताकि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आ गए। तो ऊपर वाले नंबर से फिफ्टी मल्टीप्लाई किया, नीचे वाले से भी डिनोमिनेटर से फिफ्टी मल्टीप्लाई किया, तो ये हो गया फिफ्टी अपॉन हंड्रेड। अब हमारे पास इजीली फिफ्टी हंड्रेड को रिमूव कर सकते हैं और परसेंटेज आएगा फिफ्टी। वन अपॉन हंड्रेड का मतलब है वन परसेंट, ठीक है, तो इसलिए हमने वन अपॉन हंड्रेड मल्टीप्लाई किया। और अगर इसके साथ आप मल्टीप्लाई करें हंड्रेड परसेंट, ऊपर भी हंड्रेड परसेंट नीचे भी हंड्रेड परसेंट, तो फिर क्या होगा, हंड्रेड हंड्रेड से कट हो जाएगा और हमारे पास बाकी आंसर रह जाएगा fifty percent. One upon two means five zero. Convert three upon five into percentage by converting equivalent fraction. सबसे इजी मेथड है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। यहाँ हम सिर्फ यहाँ पे ये भी डिस्कस कर सकते हैं कि जो डिनोमिनेटर है उसको हंड्रेड बना लें, ऊपर कोई भी वैल्यू है कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो थ्री को भी ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव को भी ट्वेंटी से, ताकि फाइव टू ज़ा टेन, जीरो आगे दे दे हंड्रेड, ठीक है, तो sixty one hundred means sixty percent. और दूसरा मेथड है मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट का मतलब है हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, तो फाइव का टेबल यहाँ पे लगा हंड्रेड पे twenty time, two twenty multiply two sixty percent हो जाएगा। Okay, third example, convert five upon eight into hundred percent और इंटू परसेंटेज। फाइव अपॉन एट को पहले हम हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे, तो हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड, एक हमारा हंड्रेड परसेंटेज वाला चला जाएगा, अपन वाला ऊपर वाला हंड्रेड से कट होगा एट, तो एट का टेबल टू टाइम, और सॉरी फोर का टेबल एट पे टू टाइम, हंड्रेड पे twenty four time, twenty four multiply five one twenty five upon two percent. ठीक है, convert a percentage into decimal by expressing it as a fraction with denominator hundred and then a decimal. एक हमारे पास अगर वैल्यू है डेसिमल में तो उसको पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे जिसका डिनोमिनेटर हंड्रेड हो, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के बाद उसको हम डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। For example convert three percent into decimal, three percent means three upon hundred, तो three upon hundred means zero point zero three percent हो जाएगा, क्योंकि अपॉन में हंड्रेड है, दो डिजिट हैं तो पॉइंट के बाद दो डिजिट आएंगे। Convert five point two percentage into decimal, five point two का मतलब है टू पॉइंट फाइव परसेंट, तो टू पॉइंट फाइव परसेंटेज साइन हटाएंगे हंड्रेड आ जाएगा। फिर यहाँ पर पॉइंट टू डिजिट लेफ्ट की तरफ जाएगी, mean zero point zero two five. इस तरह one thirty five percent, percentage की साइन हटाएंगे डायरेक्ट आ जाएगा one thirty five one hundred, तो पॉइंट टू डिजिट जाएगी लेफ्ट की तरफ मीन वन पॉइंट थ्री फाइव।
Convert decimal into percentage by expressing it is a fraction with denominator hundred then it as a percentage. अगर हमारे पास क्वेश्चन जो है वो डेसिमल में गिवन है तो पहले उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे जिसका डिनोमिनेटर हंड्रेड हो, उसके बाद उसको परसेंटेज में लिखेंगे। जैसे एग्जांपल नंबर वन में है convert zero point five into percentage. Zero point five means point की जगह नीचे वन लिखेंगे और पॉइंट के बाद एक डिजिट फाइव है तो वन एक ज़ीरो आएगा, फाइव पॉइंट टेन हो जाएगा। तो इसको हम टेन से मल्टीप्लाई और डिवाइड भी करेंगे तो फाइव फिफ्टी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, फिफ्टी अपॉन हंड्रेड, हंड्रेड ख़त्म करेंगे fifty percent. Convert zero point two five into percentage, zero point two five means zero point ख़त्म करेंगे अपॉन वन आ जाएगा और पॉइंट के बाद दो डिजिट है इसलिए दो जीरो आ जाएंगे, twenty five upon hundred, twenty five percentage. Okay, उसके बाद है we can also convert decimal into percentage by multiplying hundred percent. हम हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करके भी डेसिमल्स को परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल नंबर थ्री में है zero point one two five into percentage, zero point one two five को हम डायरेक्ट हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब जहाँ पर वही हमारे पास वही मेथड आ गया कि पहले zero point one two five को हम डेसिमल ख़त्म करें तो अपॉन में आ जाएगा थाउजेंड, क्योंकि पॉइंट के बाद तीन डिजिट है, तीन जीरो आ जाएंगे। उसके बाद हम जो है वो हंड्रेड के टू ज़ीरो, थाउजेंड के जो है ना वो टू ज़ीरो कट हो जाएंगे, बाकी बचेगी ten, one twenty five point ten, one twenty five point ten means one two point five percent. Finding percentage of a given quantity. अगर यहाँ पर हमें क्वांटिटी है, जैसे हम शॉपिंग वगैरह करते हैं, वहाँ पर हमें एक फ़िक्स क्वांटिटी गिवन होती है, हमें कहा जाता है कि इसका इतना परसेंट डिस्काउंट है, तो हम वो डिस्काउंट कैसे निकालेंगे, वही यहाँ पर क्वेश्चन वही है। Find fifteen percent off seventy five, seventy five का फिफ्टी परसेंट मतलब कम कर दो, डिस्काउंट कर दे दें आपको, तो कैसे निकालेंगे हम सेवेंटी फाइव का fifty percent. Fifteen percent off. अब यहाँ पर देखो स्टेटमेंट में ही हम स्टेप चेंज करेंगे, फिफ्टीन परसेंट है तो फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, सेवेंटी फाइव सेम लिखेंगे। अब हम लगाएंगे टेबल, यहाँ पर हमने डायरेक्ट टेबल लगाया है, सेवेंटी फाइव है ट्वेंटी फाइव का टेबल थ्री टाइम, हंड्रेड पे फोर टाइम, फिर fifteen multiply three forty five upon hundred, फिर इसको प्रॉपर फ्रैक्शन है तो होल में लिखा है eleven whole one upon four, मतलब इतना अमाउंट जो है वो होगा सेवेंटी फाइव का। Is twenty four twenty percent of the one eighty greater than twenty four five percent of one fifty. अगर कह रहे हैं कि वन फोर्टी का ट्वेंटी परसेंट निकालें, क्या वन वो वन फिफ्टी के ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा होगा? तो सबसे पहले हम वन फोर्टी का ट्वेंटी परसेंट निकालना है, means one twenty, one forty multiply twenty upon hundred. Table लगाएंगे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी का टेबल वन टाइम, ट्वेंटी का टेबल फाइव टाइम, फाइव फिर फाइव को जो है ना वो डिवाइड करेंगे और वन फोर्टी को डिवाइड करेंगे फाइव से, आंसर आएगा ट्वेंटी एट। इसी तरह से twenty five percent of one fifty निकालेंगे तो ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड यानी four, seventy five upon two हो जाएगा thirty seven whole one upon two. तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि twenty eight is less than thirty seven, therefore twenty four percent of one forty is not greater than twenty four five percent of one forty, one eight fifty. Last में हम यही कहेंगे कि वन फोर्टी का ट्वेंटी परसेंट जो है वो वन फिफ्टी के ट्वेंटी फाइव परसेंट से ग्रेटर नहीं है। ओके, यहाँ पर नेक्स्ट मेथड है question number example number three है, write the following fraction into ascending and descending order using percentage. यहाँ पर कुछ फ्रैक्शन है जैसे one upon two, seven upon five and three upon four. इनको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है और फिर भी फिर परसेंटेज यूज़ करते हुए। तो सबसे पहले हम इनके परसेंटेज निकालेंगे। वन अपॉन टू का वन अपॉन टू का परसेंटेज निकालने के लिए हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू का टेबल वन टाइम, हंड्रेड पे टू का टेबल फिफ्टी टाइम यानी फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। सेवन अपॉन फाइव पे से हंड्रेड को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन फाइव का टेबल वन टाइम और हंड्रेड पे फाइव का टेबल ट्वेंटी टाइम, तो twenty multiply hundred one forty percent हो जाएगा। इस तरह थ्री अपॉन फोर पे भी हंड्रेड थ्री अपॉन फोर से को हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर का टेबल वन टाइम, हंड्रेड पे जो है वो फोर का table twenty five time, twenty five multiply जो है वो थ्री करेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट, तो forty percent, seventy five percent और वन फोर्टी परसेंट। अब इनको असेंडिंग ऑर्डर में और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। हम लिखेंगे इसे fifty percent less than seventy five percent less than one forty percent. तो फिफ्टी परसेंट था वन अपॉन टू का असेंडिंग ऑर्डर में लिखें one upon two, three upon four and seven upon five. Descending order में पहले बड़ा आता है तो seven upon five, three upon four and one upon two. Okay, exercise seven point one है। What percentage of the following figure is shaded. First figure में अगर देखें हम कि टोटल यहाँ पर हंड्रेड सर्कल है और शेडेड कितने हैं, फर्स्ट ऊपर वाले मतलब जो हमारे पास शेडेड हैं वो टोटल टेन ट्वेंटी है, तो लिखेंगे ट्वेंटी परसेंट। और सेकंड फिगर में जो है ना वो ट्वेंटी टू है तो twenty two percent. Third figure में जो है वो हमारे पास शेडेड पार्ट है थ्री, तो हम लिखेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट, क्योंकि इसका परसेंटेज फाइंड करें। वैसे तो फ्रैक्शन में आता है तो थ्री अपॉइंट फोर लिख देते।
क्वेश्चन नंबर टू है convert the following fraction in decimal. पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो फिर डेसिमल में कन्वर्ट करो। जैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट है, परसेंट हटाएंगे अपॉन हंड्रेड रह जाएगा, ये फ्रैक्शन हो गई। उसके बाद डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। इस तरह आप डेसिमल और फ्रैक्शन दोनों एग्जाम्पल में डिस्कस कर चुके हैं। Convert the following fraction into percentage, यहाँ पे भी हम डिस्कस कर चुके हैं। जैसे वन अपॉइंट फोर है तो पहले हम कोशिश करेंगे अपॉन को हंड्रेड बना लें या हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर दें, दोनों मेथड ईजी हैं। Write the following percentage into decimal, यहाँ पे भी यही है, परसेंटेज को डेसिमल में लिखना है। Twenty five percent mean zero point two five, hundred upon में आ जाएगा और उसको परसेंट में लिखना ईजी हो जाएगा। Question five, convert the following decimal into percentage. यहाँ पर जो भी डेसिमल है उनको परसेंट में लिखने के लिए पहले डेसिमल को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, फिर देखेंगे अपॉन में हंड्रेड है थाउजेंड है क्या है, उस हिसाब से हम कन्वर्ट करेंगे। What percentage of the following of one metre, what percentage are the following of one metre. यहाँ पे नीचे वाला कौन से वन मीटर का परसेंटेज है, तो वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो हंड्रेड सेंटीमीटर वाला फाइव पोर्शन है, इसलिए हम लिखेंगे फाइव जो है ना वो फाइव पार्ट जो है वो समझो हमारा वन परसेंट है, और बाकी जो है वो परसेंटेज डिक्रीज इंक्रीज होगा, वो हम उसी हिसाब से सॉल्व करेंगे। Sale of a book on science on certain store is thirty percent, write is fraction. Thirty percent sale है, मीन थर्टी परसेंट ऑफ है, थर्टी अपॉन हंड्रेड करेंगे तो हम जीरो जीरो कट कर देंगे, थ्री अपॉन टेन हो जाएगा, means three upon ten percent जो है ना फ्रैक्शन ऑफ है। Khalda obtained ninety six marks out of one fifty. Khalda ने नाइन्टी सिक्स मार्क्स लिए हैं वन फिफ्टी में से, what percentage of the marks है शी ऑब्टेन, परसेंटेज कितना होगा, नाइन्टी को हम जो है वन फिफ्टी से डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से, परसेंटेज मार्क्स का निकालने का फार्मूला ये होता है। फाइंड द परसेंटेज, यहाँ पे भी कुछ क्वेश्चन है, जैसे off ten percent of fifty means ten upon hundred multiply fifty, तो हम बाकी जीरो जीरो कट कर देंगे, बाकी फाइव आ जाएगा, फाइव परसेंट या सॉरी फाइव डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। इस तरह बाकी जो वैल्यूज है उनका भी आंसर आप ऐसे ही निकालोगे। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।